Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ZINCOVIT टैबलेट्स के बारे में और सीखेंगे उसके Basic यूजेस के बारे में, और साथ में हम करेंगे उसकी डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी और जानेंगे डिटेल में ZINCOVIT टैबलेट्स के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being in 2 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर से। iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट समझिए ZINCOVIT टैबलेट के बारे में। तो ZINCOVIT टैबलेट्स के जो मैन्युफैक्चर है वो है एपेक्स लेबोरेटरीज। तो यहाँ पे आप उसके कंटेनर के ऊपर भी देख सकते हैं कि एपेक्स लेबोरेटरीज जो है उसके मेन मैन्युफैक्चर है और this tablet mainly contain the vitamins and mineral which our body need. मतलब कि हमारी बॉडी को, हमारे शरीर को जो विटामिन्स की ज़रूरत होती है और साथों साथ जो इम्पोर्टेंट मिनरल्स वगैरह की जो ज़रूरत होती है ये सब प्रोवाइड करता है ये टैबलेट। मतलब कि ये multivitamin tablet कह सकते हैं और साथ ही साथ MULTIMINERAL TABLET भी कह सकते हैं, बिकॉज उसके अंदर बहुत सारे विटामिन्स भी है और बहुत सारे अलग-अलग मिनरल्स भी उसके अंदर प्रेजेंट है। तो ये खास पॉइंट आपको ज़रूरी है समझना कि ये मल्टीविटामिन तो है ही, बट साथों साथ MULTIMINERAL SUPPLEMENT के कैटेगरी में आता है एंड न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है कि जो हमारे बॉडी की विटामिन एंड मिनरल्स की जो डेफिशिएंसी है उसको पूरा करता है। मतलब कि आपकी बॉडी के अंदर समझो कि विटामिन्स की डेफिशिएंसी है, मिनरल्स वगैरह की डेफिशिएंसी है, तो उसको ट्रीट करने के लिए और साथों साथ प्रिवेंशन के लिए ZINCOVIT टैबलेट्स वगैरह जो है वो काफ़ी यूजफुल रहते हैं। तो अब समझते हैं उसके कंपोनेंट्स क्या होते हैं कि कौन से अलग-अलग ऐसे इंग्रेडिएंट्स ZINCOVIT टैबलेट्स के अंदर है। तो सबसे पहले इसके अंदर रहता है विटामिन ए, जिसको हम कहते हैं रेटिनॉल, जिसकी क्वांटिटी रहेगी अराउंड 600 माइक्रोग्राम। फिर विटामिन सी उसके अंदर ऐड है, जिसको हम कहते हैं एस्कॉर्बिक एसिड। उसके बाद ग्रेप सीड का एक्सट्रैक्ट भी उसके अंदर है, विटामिन बी सेवन की जिसको बायोटिन या फिर विटामिन एच भी हम कहते हैं। विटामिन बी थ्री उसके अंदर ऐड है कि जिसको निएसिन कहा जाता है। फिर विटामिन बी सिक्स की जिसको पायरिडॉक्सिन हम कहते हैं। विटामिन ई मतलब कि tocopherol, vitamin B five, B nine folic acid या फिर जो फॉलेट हम कहते हैं, विटामिन बी वन थायमिन है, vitamin B twelve cyanocobalamin, vitamin B two riboflavin, vitamin D three की जिसको हम कॉल कैल्सिफेरॉल कहते हैं, एंड विटामिन बी फाइव की जिसको हम पेंटोथेनिक एसिड कहते हैं। तो ये सभी विटामिन्स उसके अंदर प्रेजेंट है, मतलब कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी है उसके अंदर पूरा, और साथों साथ विटामिन ए, डी, ई और के जैसे विटामिन्स भी उसके अंदर प्रेजेंट है। फिर बात करें अलग अलग मिनरल्स की, कि जो हम बात करते हैं कि multiminerals उसके अंदर प्रेजेंट है, तो सबसे प्रायोरिटी पे है उसके अंदर क्रोमियम की जो 25 माइक्रोग्राम जितना है, जिंक उसके अंदर ऐड है 10 मिलीग्राम जितना, जिसके कारण उसको जिंक और विटामिन का जो टैबलेट ऐसा नाम दिया गया है ZINCOVIT करके। उसके बाद कॉपर भी उसके अंदर ऐड है, आयोडीन भी है उसके अंदर, सेलेनियम भी है, मैग्नीशियम भी है और मैंगनीज। तो इस तरह से ये multiminerals हो गए और ये वाले multivitamins. तो मल्टीविटामिन और साथों साथ multimineral supplement है ये ZINCOVIT. तो यहाँ पे उसका आप कंटेनर देखो तो ZINCOVIT जो है कि यहाँ पे भी लिखा है कि multivitamin multi mineral with grape seed extract tablet की जो हेल्थ सप्लीमेंट्स के तौर पे मेनली काम करते हैं। और यहाँ पे भी ZINCOVIT TABLET के कंटेनर के पीछे आप ये सभी विटामिन्स और मिनरल की डिटेल्स वगैरह जो है वो देख सकेंगे। आगे समझते हैं उसके बेनिफिट्स। तो it is use for the treatment and prevention of vitamin and mineral deficiency due to, मतलब कि कुछ ऐसे अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस होते हैं जिसके कारण हमारी बॉडी के अंदर विटामिन और मिनरल्स वगैरह की डेफिशिएंसी होती है। जैसे कि पुअर डाइट और लॉस ऑफ एपेटाइट। कई बार कोई बीमारी आती है, कोई डिसीज वगैरह होती है तो उस वक्त हमें भूख नहीं लगती, मतलब जिसको हम कहते हैं लॉस ऑफ एपेटाइट। साथ ही साथ कई बार आपका डाइट प्रॉपर नहीं है, because हम समझो कि हम जो डेली जो को जो फूड खा रहे हैं उसके अंदर प्रॉपर विटामिन्स प्रेजेंट नहीं है, मिनरल्स वगैरह प्रेजेंट नहीं है, तो भी उसके कारण हमारी बॉडी के अंदर विटामिन एंड मिनरल्स वगैरह के डेफिशिएंसी हो जाती है। फिर कई बार माल न्यूट्रिशंस के कारण भी ये डेफिशिएंसी होती है। प्रेगनेंसी के दौरान भी समझो कि डाइट प्रॉपर नहीं है तो भी ये प्रॉब्लम्स होता है। फिर सर्जरीज के बाद या फिर ऑपरेशंस के बाद भी विटामिन एंड मिनरल्स की डेफिशिएंसी होती है। और सबसे important after recovered from the disease, कि अगर आपको कोई अलग-अलग डिसीज़ हुए थे, अलग-अलग कोई इन्फेक्शंस हुए थे बॉडी के अंदर, तो उसमें से रिकवर होने के बाद भी जो कुछ मेडिसिन्स वगैरह के साइड इफ़ेक्ट्स के कारण या फिर वो डिसीज़ के कारण भी आपके बॉडी के अंदर विटामिन एंड मिनरल्स की डेफिशिएंसी हो जाती है। तो ये सभी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए, साथों साथ उसको प्रिवेंट करने के लिए ZINCOVIT टैबलेट्स के हेल्थ बेनिफिट्स रहते हैं। अब समझते हैं उसके Basic use. तो Basic use के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है विटामिन की डेफिशिएंसी और मिनरल की डेफिशिएंसी, और साथों साथ बूस्ट करता है आपकी इम्यूनिटी को, एनहांस करवाता है इम्यूनिटी के, जिसको हम कहते हैं हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति की जो इम्प्रूव होती है ZINCOVIT टैबलेट्स को यूज़ करने से।
ट्रीट करता है body weakness. वीकनेस मतलब कि दूसरे वर्ड में हम कहें तो फटीग। फटीग मतलब कि जो थकान हो जाती है, कि जैसे ये वाले डायग्राम में हम देख सकते हैं कि कई बार डिसीज़ के कारण, सिकनेस के कारण या फिर कोई डिसीज़ में से आप रिकवर हुए उसके बाद भी बॉडी के अंदर काफ़ी वीकनेस आ जाती है, तो ये वीकनेस की कंडीशन, फटीग वगैरह को ट्रीट करने के लिए ये जिंकोविट टैबलेट यूज़ किया जाता है। फिर इम्प्रूव करता है आपकी स्किन को, आपके हेयर, बोन्स वगैरह के लिए इम्पोर्टेंट है। हेल्दी जॉइंट्स के लिए भी जिंकोविट टैबलेट्स जो है वो यूज़ किया जाता है एंड इम्प्रूव करता है हमारी बॉडी का मेटाबॉलिज्म। मतलब कि जो भी हम कुछ खाना खाते हैं या फिर जो भी कोई अलग-अलग मेटाबॉलिज्म की एक्टिविटीज़ होती है बॉडी के अंदर, तो उसको इम्प्रूव करने का काम करता है ये जिंकोविट टैबलेट्स। Because जो मेटाबॉलिज्म के अंदर जो अलग-अलग विटामिन्स की ज़रूरत होती है, मिनरल्स की ज़रूरत होती है, तो वो पूरा करता है ये जिंकोविट टैबलेट। दूसरे उसके Basic use समझे तो इंक्रीज करेगा आपकी एपेटाइट, कि जैसे हमने समझा कि कोई डिसीज कंडीशंस के कारण, मेडिसिन के साइड इफेक्ट्स के कारण समझो कि आपकी भूख जो है वो काफ़ी कम हो गई थी, तो वो भूख को आपको ये बढ़ाने का काम करेगा, इम्प्रूव करेगा आपकी एपेटाइट को। उसके बाद help to recover faster from illness and disease condition, कि अगर आपको कोई डिसीज कंडीशन प्रेजेंट है आपके बॉडी के अंदर अभी या फिर कोई बीमारी है, तो उसमें से फास्टर रिकवरी के लिए कि पेशेंट जो है वो फास्ट रिकवर होते हैं after taking this Zincovit tablets, because ये आपकी बॉडी की इम्यूनिटी भी एनहांस करवाता है और डिसीज़ के सामने प्रॉपर रोग प्रतिकारक शक्ति आपको देता है। यूजफुल रहता है प्रेगनेंसी के दौरान, इम्प्रूव करता है आपकी जनरल हेल्थ को and important for the proper functioning of the nervous system. साथों साथ जो हमारी नर्वस सिस्टम के प्रॉपर फंक्शंस के लिए भी ये काफ़ी हेल्पफुल रहता है। एंड इम्यून डेफिशिएंसी जो डिसऑर्डर्स होते हैं, इम्यूनिटी कई बार कम हो जाती है, तो उसको एनहांस करने के लिए भी जिंकोविट टैबलेट्स यूज़ किए जाते हैं। तो ये है total 14 important basic use of a Zincovit tablets. अब जानते हैं उसके डेली डोज के बारे में कि डेली कितने टैबलेट्स आप ले सकते हैं। तो usually 1 tablet per day. तो जो एक्सपर्ट्स के एडवाइस के अकॉर्डिंग टू सिर्फ दिन में एक ही टैबलेट जो है वो इनफ रहता है एंड ये आपको लेना होता है आफ्टर the मील, मतलब कि खाना खाने के बाद आपको ये टैबलेट लेना होता है। So take only 1 tablet daily. ये खास ध्यान रखें कि दिन में सिर्फ एक ही टैबलेट आपको खानी है और take it after the meal, कि आप अच्छे से समझो कि खाना खा लेते हैं उसके बाद ही इसको यूज़ करें, because, अ, बिना खाने खाए ये टैबलेट लेने से आपको अलग-अलग साइड इफेक्ट्स वगैरह हो सकती है, स्टमक अपसेट जैसा फील हो सकता है, नोजिया एंड वॉमिटिंग जैसा हो सकता है कि अगर आप बिना खाना खाए ये टैबलेट लेते तो। ध्यान रखें कि प्रॉपर खाना खाने के बाद ही आप जिंकोविट टैबलेट को यूज़ करें। Don't make the overdose and excessive self medication.
अगर आपके अंदर काफ़ी ज़्यादा वीकनेस है तो ऐसा नहीं कि आप दिन में दो एक टैबलेट ले लें या फिर तीन टैबलेट खाए या फिर चार टैबलेट खाए, ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। दिन में आपको सिर्फ एक ही टैबलेट लेनी है। एक्सेसिव टैबलेट्स लेने से बहुत सारे अलग अलग साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं कि जो हम जानेंगे नेक्स्ट स्लाइड के अंदर। तो एलर्जिक रिएक्शंस हो सकती है, स्किन रैशेस हो सकती है कि अगर आप उसका मिसयूज़ करते हैं, कि जैसे हमने समझा कि डेली डोज उसका एक ही टैबलेट है, तो एक टैबलेट के बजाय समझो कि दिन में आप चार टैबलेट खा लेते हैं, पांच टैबलेट खा लेते हैं, तो उसके कारण आपके बॉडी के ऊपर ये स्किन रैशेस वगैरह हो सकते हैं, एलर्जिक रिएक्शंस हो सकती है, तो उसका ओवरडोज ना करें। फिर जैसे मैंने अभी बात की कि ओवरडोज के कारण आपको एक्यूट टॉक्सिसिटी भी हो सकती है, तो वो भी ना करें। फिर एब्डोमिनल क्रैम्प्स वगैरह आ सकते हैं आपके स्टमक या फिर जो एब्डोमिन का जो पोर्शन हम कहते हैं वहाँ पे क्रैम्प्स आ सकते हैं। स्लीपलेसनेस मतलब कि नींद कम हो जाना, कि यहाँ पे आप देखो कि घड़ियाल के अंदर दो बजकर पंद्रह मिनट हुए तब तक ये इसको जो है वो पर्सन को नींद नहीं आई। तो मेन बात यह है कि ओवरडोज, कि अगर आप ओवरडोज के अंदर एक्सेसिव यूज़ कर लेते हैं ये जिंकोविट्स टैबलेट के, तो ये स्लीपलेसनेस आपको हो सकता है। फिर बीटर टेस्ट इन माउथ, कई बार माउथ के अंदर बीटर टेस्ट जैसा फील होता है, नोजिया एंड वॉमिटिंग जैसा होता है और स्टमक अपसेट। तो ये सब अलग अलग साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह डेवलप होती है ZINCOVIT टैबलेट के कारण अगर कोई पर्सन उसका ओवर यूज़ करता है। अब समझना जरूरी है उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन एंड वार्निंग। तो सबसे पहले कि समझो कि आपको एलर्जिक रिएक्शंस हो रहे हैं, कि अगर आपने दिन में एक ही टैबलेट आप ले रहे हैं फिर भी आपको ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस हो रहे हैं कि आपकी बॉडी के ऊपर रैशेस वगैरह डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है, तो तुरंत ये टैबलेट को यूज़ करना बंद कर दे। You have any plan surgery और ऑपरेशन, क्या आपने समझो कि कोई सर्जरी या फिर कोई ऑपरेशन प्लान किया है तो stop this medication before two to three weeks of surgery, कि आपके सर्जरी के दो या तीन वीक पहले ही ये टैबलेट्स को लेना आप बंद कर दें। फिर समझना जरूरी कि stop taking if you facing any serious side effect of this medication, कि अगर आप ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको कोई ऐसे सीरियस साइड इफेक्ट्स हो रहे हैं, एलर्जिक रिएक्शंस वगैरह हो रही है, even after taking in normal dose, कि नॉर्मल डोज में लेने के बाद भी ऐसा हो रहा है तो तुरंत उसको लेना बंद करना चाहिए। एंड कॉन्टेक्ट योर फार्मासिस्ट और doctor on any uncomfortable condition after taking this medication to avoid its side effect. मतलब कि कोई भी ऐसी अनकंफर्टेबल कंडीशन फॉर्म होती है ये टैबलेट्स को लेने के बाद, तो तुरंत आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कांटेक्ट करें और इसका अल्टरनेटिव मेडिकेशंस जो है वो आप उनके एडवाइस के अकॉर्डिंग टू ले सकते हैं। तो ये था special information about the Zincovit tablet. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, TEST SERIES and VIDEO LECTURES को PHARMAROCKS के ऐप ऊपर।
तो Android यूज़र है तो Android ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.